इस टेलीफोन एक ऐसी वस्तू है जो टूवे कम्यूनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है याने आपका टेलीफोन पे जब आप बात करते हैं उसको लगना ही नहीं चाहिए इस टेलीफोन पे बात हो रहा है परसनली तुम दिख रहे हैं और बात ऐसी होनी चाहिए कि इच्छा जाग जानी चाहिए उसको मिलनेगा वर्लड वाइर जब हम लोग इंस्वान्स बेचने को जाते हैं या कोई भी प्रड़क बेचने को जाते हैं कस्टमर विल अबजेक्ट और जैसी कस्टमर में अबजेक्ट किया आपका सेल्स शुरू हो गया तो पहला शुरू हब तो एग्ड़ के बाद अगर किसी ने उबजेक्ट किया ना तो एग्दम चाथी थोक के बध़ जाने का उधर क्यूंकि आप्जेक्ष्ण के बाद ही सेल्स होता है दिक्टक्स न अदमी क्यूं देटा है आदमी objection क्यों देता है? आदमी objection इसलिए देता है, क्योंकि वो test करता है, अपना decision लेने के पहले वो तुम को test करता है कि तुम बराबर मेरे को advice दे रहे हो की नहीं. मेरी ताहतों में कोई कमी नहीं है सर, मेरी ताहत में सिर्फ आपका improvement, आपका development, आपका growth, आपका multiplication of income है, तो मेरे मन में कोई quote नहीं, therefore मेरी कसम, आपकी कसम, मैं यहाँ से जाने का तो सवाली में उत्ता, आपको check देना ही पूरेगा. जिस तरह का एक बात्सीत करने का जो एक enthusiasm है, इसके उपर आप खात काम करो, communication का freedom. मैं आपको बताओ, my dear friends, मैंने जिन्दगी बर जो भी पैसा कमाया न, मेरा बोलने के तरीके के वजे से कमाया. Insurance is a product of the mind, in the mind, for the mind. Insurance is a product that cannot be touched, cannot be smelled, cannot be felt, cannot be tasted, cannot be seen. closing होगा नहीं, closing होगा नहीं, उसका system है, पहला चटी डालने का, बाद में बनियन डालने का, बाद में शट डालने का, बाद में पैन डालने का, उन्हें process, probing क्यों करे, ताके customer, question अच्छा च्छा च्छा क्वेस्टन क्यों कुश्टे, ताके interest पैदा हो, so sales में, कब से पहला आदमी salesman को खरीता है, advisor को खरीता है, दूसरा company को खरीता है, तीसरा product को खरीता है, वक्त आ गया है, अभी life advisor बनने का